हेलो दोस्तों, welcome back to sindhi rasoi. दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ नवरात्रि स्पेशल टेस्टी डिलीशियस घर की बनी हुई शुद्ध नारियल की बर्फी की Recipe, जिसे आप माता को प्रसाद के रूप में भी चढ़ा सकते हो और खुद बना के खा भी सकते हो। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से Recipe शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्राइंडर जार, इसमें मैं डाल रही हूँ नारियल के स्लाइसेस। मैंने यहाँ पे चार नारियल लिए थे, जिसका ऊपर का जो ब्राउन वाला पार्ट होता है उसे मैंने पीलर से पील कर लिया। उसके बाद नारियल को ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। अब नारियल को बिना पानी डाले मिक्सर में हमें बस ग्राइंड करना है, क्योंकि नारियल में खुद का पानी होता है ना, ये उसी में ग्राइंड हो जाएगा। ये देखो मैंने यहाँ पे टोटल चारों नारियल को ग्राइंड कर लिया है। देख सकते हो उसको मैंने कैसे बारीक ग्राइंड किया है। बस इसी तरीके से आपको भी इसको फाइन ग्राइंड करना है। जैसे नारियल का बुरादा होता है ना, वैसे ये नारियल कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे मैंने एक भारी तले की कढ़ाई ली, इसमें डाल दिया दो टेबल स्पून भर के देसी घी। घी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें डाल रही हूँ ये हमारा ग्राइंड किया हुआ ताज़ा नारियल। इसको हम कंटिन्यूअसली चलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पे तीन चार मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे जैसे नारियल भूनेगा ना, वैसे वैसे इसमें से खुशबू आना शुरू हो जाएगी। नारियल का यहाँ पे हमें कलर चेंज नहीं करना है, बट हाँ खुशबू आने तक हमें इसे मीडियम हाई फ्लेम पे भूनना है। कढ़ाई बहुत ज़्यादा मेरी भारी तले की है तो इसीलिए लो फ्लेम पे मैं इसको नहीं भूनूंगी, मैं इसे भूनूंगी मीडियम हाई फ्लेम पे। अगर आप जिस कढ़ाई में बना रहे हो उसका तला इतना मोटा ना हो तो आप फिर इसको लो फ्लेम पे भूनना। देखो चार पाँच मिनट नारियल को मीडियम हाई फ्लेम पे भुनने के बाद अब यहाँ पे इसमें मैंने डाल दिया आधा लीटर फुल क्रीम दूध। जो पैकेट वाला दूध आता है ना, वो ही मैंने यहाँ पे यूज़ करा है। इसे अच्छे से मैंने मिक्स करा। अब गैस की फ्लेम को मैंने हाई करा है। अब इसको हाई फ्लेम पे हम पकाएंगे जब तक कि ये जो दूध है ये अस्सी परसेंट रिड्यूस नहीं हो जाता। और हर एक से दो मिनट के बाद हम इसको चलाएंगे ज़रूर, ताकि ये कढ़ाई के बॉटम में लगे नहीं। ये देखो सात आठ मिनट पकने के बाद अब आप देख सकते हो दूध में कैसे मोटे-मोटे से बबल्स बन रहे हैं। तो इस टाइम पे इसमें हम डाल देंगे चीनी। अब चीनी कितनी जाएगी, इसी कप से मैंने जो नारियल ग्रेट करा था उसको मेज़र करा था तो मेरा दो कप ग्रेटेड नारियल निकला था, तो उसी कप से मैंने एक कप चीनी डाली है। मतलब जितना आपका नारियल होगा ना उसकी आधी यहाँ पे शक्कर जाएगी। चीनी को भी अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और इसमें डाल दूंगी एक छोटा चम्मच छोटी इलायची का पाउडर, जो बहुत बढ़िया टेस्ट देगा हमारी मिठाई को।
अब इसमें मैं डालूंगी दो पैकेट कोकोनट मिल्क पाउडर। ये 25 ग्राम का एक पैकेट आता है, तो मैं यहाँ पे टोटल 50 ग्राम ये कोकोनट मिल्क पाउडर इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपको ये ना मिले तो जो रेगुलर अमूल्या का मिल्क पाउडर आता है ना, आप वो भी डाल सकते हो। बट मेरे पास ये कोकोनट मिल्क पाउडर पड़ा था तो मैंने ये दो पाउच कोकोनट मिल्क पाउडर के इसमें ऐड कर दिए। अब हाई फ्लेम पे इसको पकाऊंगी जब तक ये दूध पूरे तरीके से ख़त्म नहीं हो जाता। ये देखो, और सात आठ मिनट मिठाई को हाई फ्लेम पे पकाने के बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हो। दूध सूख रहा है लेकिन अभी भी दूध इसमें है, ये कंप्लीट सूखा नहीं है। जैसे हलवा होता है ना, अभी ये हलवे के टेक्सचर में आया है। तो मैंने इसको और सात आठ मिनट हाई फ्लेम पे पकाया है। अब आप देख सकते हो जो दूध था वो पूरे तरीके से सूख चुका है और ये जैसे कलाकंद होता है ना, उस तरीके से हमारी मिठाई कन्वर्ट हो गई है। ये देखो, दूध पूरा सूख गया है और इसमें एक बाइंडिंग आ गई है, मतलब ये मिठाई आपस में बाइंड हो रही है। तो इस टाइम पे गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और यहाँ पे एक मिठाई की मैंने ट्रे ले ली है जिसमें मिठाई को मैं सेट करूँगी। इसमें अच्छे से घी लगा रही हूँ। अब इसके ऊपर रखूँगी बटर पेपर। इस तरीके से अच्छे से बटर पेपर लगाना है। बटर पेपर ना थोड़ा सा टिन से बड़ा ले लेना ताकि जब आप मिठाई निकालो तो आपको आसानी पड़े इसको निकालने में। ये देखो, अब ये जो हमारा मिठाई का मिक्स रेडी हुआ है ना, इसको मैं इसमें स्प्रेड कर दूंगी। बिल्कुल अच्छे से इसे हमें फैला लेना है। ये जो टिन है मेरा, इस ये स्पेशली मिठाई के लिए ही आता है, तो इसकी ऊंचाई इतनी ज़्यादा नहीं है, तो जो मिठाई है ना, जितनी मिठाई की हमें थिकनेस चाहिए उतनी ही मिठाई इसमें रेडी होगी। अगर आपके पास ऐसा टिन ना हो तो आप किसी प्लेट में भी इसको सेट कर सकते हो। इसको अच्छे से ऊपर से हमने स्मूथ कर देना है, जैसे कि यहाँ पे मैं कर रही हूँ। मेरे पास सिलिकॉन का स्पून है तो मैंने उससे इसको स्मूथ किया है। अगर आपके पास ना हो तो आप कटोरी के बैक साइड पे घी लगा के उससे भी अच्छे से मिठाई को स्मूथ कर सकते हो। अब इसके ऊपर मैंने डाला खूब सारा बारीक कटा हुआ पिस्ता। इसको भी थोड़ा सा स्पून से दबा दूंगी ताकि ये बाहर ना निकले। अब इसको छोड़ना है हमें मिठाई को रूम टेम्परेचर पे चार पाँच घंटे के लिए। ये देखो, चार पाँच घंटे हो गए हैं, मिठाई बिल्कुल अच्छे से सूख गई है। अब हम इसके पीसेस कट करेंगे। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये मिठाई। आपने नारियल के बुरादे की बनी हुई मिठाई तो कई बार खाई होगी, एक बार खुद से इस तरीके से फ्रेश nariyalkimithai घर पे बना के देखो। गारंटी के साथ आपको कहती हूँ कि आपको मिठाई इतनी पसंद आएगी कि एक मिठाई खत्म होगी, आप दूसरी बनाने के लिए तैयार रहोगे। देखो, अब पीसेस आप अपने हिसाब से बड़े छोटे कर सकते हो। मैं यहाँ पे इस तरीके से स्क्वायर इसके पीसेस कर रही हूँ।
काफ़ी आसानी से मिठाई कट जाती है। मैं आपको एक पीस लेके दिखाती हूँ। ये देखो कितनी बढ़िया लग रही है ये मिठाई, बिल्कुल मेल्ट इन माउथ है, मुंह में जाते ही घुल जाएगी। इसको बनाना बहुत ही आसान है, कोई स्पेशल इंग्रेडिएंट इसके लिए हमें नहीं चाहिए। नॉर्मल सा दूध, नारियल, इलायची का पाउडर और चीनी, बस इतनी चीज़ों से ही ये मिठाई बन जाती है। अगर आपको कोकोनट मिल्क पाउडर ना मिले, आप रेगुलर मिल्क पाउडर भी डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो कोई ऐसा सामान नहीं है कि आपको नहीं मिलेगा, बिल्कुल आसानी से सारी चीज़ें मिल जाएंगी और मिठाई इतनी टेस्टी बनेगी कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो दोस्तों, इस नवरात्रि आप भी माता के भोग प्रसाद के लिए ये टेस्टी मिठाई बनाओ और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी मिठाई कैसी बनी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।